So hello everyone, Badshai trading group में आप सभी लोगों को एक बार फिर से स्वागत करते हैं। सो, दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूँ, जिसके अंदर मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूँ कि चार्ट रीडिंग किस टाइप से किया जाता है, candlestick को एनालाइज किस हिसाब से किया जाता है। और ये जो ऐसा गलती है ना, इस गलती के कारण बहुत सारे रिटेल ट्रेडर इस मार्केट के अंदर लॉसेस करते हैं। चार्ट रीडिंग के अंदर मोस्ट ऑफ द केस हम लोग ये गलती कर ही देते हैं। एंड आज उस गलती के ऊपर डीप हम डीपली एनालाइज करेंगे, डीपली डिस्कस करेंगे एंड उसके पीछे रीजन लॉजिक को समझेंगे। प्योरली यहाँ पर समझने वाली बात है ना candlestick. आज मैं आप लोगों को कोई स्ट्रेटजी एक्सप्लेन नहीं करने वाला हूँ, ये एक्सप्लेन नहीं करने वाला हूँ कोई इंडिकेटर बेस। ये जो वीडियो बनने वाला है ना टोटली चार्ट रीडिंग को, मतलब प्राइस एनालाइज, प्राइस को किस टाइप से हम लोग समझे, मार्केट को किस टाइप से हम लोग एनालाइज करें, चार्ट एनालाइज, candlestick को हम लोग किस टाइप से एनालाइज करें, उसके ऊपर हम लोग डिस्कस करने वाले। दोस्तों हम लोग मोस्ट ऑफ द ट्रेडर क्या गलती करते हैं पहले हम लोग एक बार क्लियर कर लेते। देखो हम लोगों की जो गलती होते हैं ना, मतलब कोई नया गलती हम लोग नहीं करते, एकदम सिंपली गलती हम लोग जो करते, मार्केट एक नीचे गिर रहा है, मान के चलो यहाँ से मार्केट नीचे गिरना स्टार्ट हुआ स्टार्ट हुआ स्टार्ट हुआ, हम लोग क्या करते हैं ना, यहाँ पर जैसे मार्केट आ जाते तो एग्जैक्ट इस एरिया के अंदर जैसे मार्केट कहीं पर भी सपोर्ट लेते, सपोर्ट लेने के बाद मार्केट अपने अपर साइड की मोमेंटम यहाँ पर कंटिन्यू करते ना, हम लोग एग्जैक्ट इसी जोन के अंदर बाई करने की प्लानिंग करते हैं। ऑलवेज रिमेंबर दैट गिरती हुई मार्केट के अंदर फास्ट रिकवरी में कभी भी हम लोगों को बाई नहीं करना चाहिए, और ये हम लोग करीते, ये हम लोग ऑलवेज करते। गिरती हुई मार्केट के अंदर थोड़ा हम लोगों को बाउंस बैक देखा, हम लोग बाई कर लेते। गिरता हुआ मार्केट के अंदर हम लोग ऑलवेज यहाँ पर वेट करना चाहिए कि यहाँ पर एक डब्ल्यू पैटर्न बने और देन मार्केट अपने अपर साइड की जो मोमेंटम है वो यहाँ पर कंटिन्यू करे, उसके बाद ही हम लोग बाई पोजीशन बनाए तो सही है। और क्या होगा गिरती हुई मार्केट के अंदर, मार्केट मान के चलो यहाँ पर गिर रहा है गिर रहा है, उसके बाद यहाँ पर फास्ट मार्केट यहाँ पर रिकवरी लिया, उसके बाद मार्केट क्या करेगा, मार्केट यहाँ पर बहुत सारे रिटेल ट्रेडर यहाँ पर मार्केट के अंदर बाई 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 करने की कोशिश करेंगे और मार्केट यहाँ से डायरेक्ट नीचे आ जाएंगे, राइट, फिर ऊपर आएंगे, फिर नीचे आएंगे। डाउन ट्रेंड का पैटर्न है, अगर मार्केट नीचे आना नहीं, ऊपर आना नहीं चाहता है, और मार्केट अगर ऊपर आना चाहता है तो क्या करेंगे, फास्ट मार्केट एक बार नीचे गिरेगा, उसके बाद मार्केट ऊपर आएगा, उसके बाद फिर मार्केट नीचे गिरेगा, उसके बाद अगर मार्केट को ऊपर आना है तो मार्केट इस टाइप से एक डब्ल्यू पैटर्न बनाते हुए मार्केट ऊपर आएगा। आज का वीडियो का ये हम लोगों का मेन टॉपिक है। सो, अभी हम लोग फिर चार्ट के अंदर आ जाते हैं, इस चीज को प्रॉपर समझते हैं कि एग्जैक्ट क्या हुआ था यहाँ पर। अभी यहाँ पर आप लोग देखिए आज क्या हुआ, मार्केट यहाँ पर गिरा, ओके, मार्केट यहाँ से रिकवरी करेंगे, बहुत सारे ट्रेडर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर मार्केट को बाय करने की कोशिश करेंगे और बहुत सारे लोग आई थिंक यहाँ पर बाई करके भी बैठे, वो जो बीटीएसटी पोजीशन होल्ड करके लिया है। अभी यहाँ पर गलती कहाँ पर आप लोग समझो, यहाँ पर गलती कहाँ पर हो जाते, देखो गलती यहाँ पर होते, आप लोगों को मैं दिखाऊं चार्ट रीडिंग के अंदर आपको दिखाऊं, जो रिसेंट एग्जाम्पल है, रिसेंट एग्जाम्पल में आप लोगों को दिखाऊं, मार्केट यहाँ से गिरा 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 गिरा, फर्स्ट टाइम मार्केट यहाँ पर रिकवरी लिया, बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर बाई करने की कोशिश किया, राइट। उसके बाद मार्केट यहाँ से धड़ाक से नीचे गिर गया। क्या हुआ यहाँ पर, फास्ट रिकवरी पे हम लोगों को कभी भी बाई नहीं करना चाहिए, जो मैंने आप लोगों को एग्जाम्पल दिया, फास्ट रिकवरी में कभी भी हम लोगों को बाई नहीं करना चाहिए, जैसे यहां पर हुआ। आप लोग सिर्फ ये नहीं दोस्तों, बहुत सारे एग्जाम्पल आप लोग जाके देखोगे, इस टाइप की एग्जाम्पल आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, राइट। अभी यहां पर देखिए, मैं आपको छोटा सा एग्जाम्पल दिखाऊं, मार्केट ऐसे फास्ट नीचे आया, फास्ट मार्केट रिकवरी दिया, मैंने क्या बोला, फास्ट में बाई मत करो, मार्केट को थोड़ा रिट्रेसमेंट करने के लिए टाइम दो, उसके बाद अगर यहां पर रेजिस्टेंस ब्रेक होता है तो यहां पर हम लोग बाई कर सकते हैं। अभी यहां पर ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट गलती होता है, बट मैंने आप लोगों को कल एक्सप्लेन किया था, मार्केट जितना तेजी से नीचे गिरता है ना, मार्केट उस हिसाब से अपने आप को रिकवरी भी कर लेता है। ये भी एक तरह का पॉइंट है, ये भी मार्केट का एक तरह का पार्ट है जो आपको समझना पड़ेगा। ये कब देखो, अगर आप लोग देखोगे ना, मार्केट नीचे गिरा, गिरने के बाद मार्केट ऐसे ऊपर आने के टाइम कोई यहां पर एक प्राइस एक्शन की पैटर्न क्रिएट किया और मार्केट बहुत तेजी से अपने आप को मोमेंटम कर रहा है, तेजी से, तब समझ लेना it is like a V shape recovery. Market के अंदर ऑलवेज रिमेंबर that जो वी शेप रिकवरी होते हैं ना, वी शेप, वी शेप नीचे गिरा फिर ऊपर आ जाए, ये वी शेप रिकवरी दोस्तों आपको मोटा मोटा आपको थर्टी टू फोर्टी परसेंट देखने को मिलेगा, और बाकी आपको जो सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट है ना दोस्तों, वो आपको ऐसा वाला व्यू देखने को मिलेगा कि मार्केट नीचे गिरा, उसके बाद फास्ट रिकवरी लिया, लोगों ने बाई किया, उन लोगों की एसएल हिट करवा के मार्केट नीचे आ गया, उसके बाद अगर मार्केट को यहां पर ऊपर आना है तो ऊपर आएगा, नहीं तो मार्केट यहां से आपने डाउन ट्रेंड की मोमेंटम जो यहां पर कंटिन्यू करेगा। I hope all of you understand. आज भी कहीं ना कहीं दोस्तों हम लोग यहां पर यही प्लानिंग कर रहे थे, जैसे मार्केट नीचे गिरा यहां पर एक बाइंग की, बट मैं आप लोगों को एक कंडीशन यहां पर दिखाऊं, एक कंडीशन आप देखिए यहां पर, इस कंडीशन को समझिए। इस कंडीशन में देखो क्या हुआ, मार्केट तेजी से नीचे आया, उस हिसाब से मार्केट अपने आप को वी से रिकवर भी दिया, राइट। जैसा मेरा एक्सपेक्टेशन था, आज इसका प्रोबेबिलिटी भी था कि मार्केट यहां पर वी से रिकवरी करे, मार्केट के अंदर ये प्रोबेबिलिटी था कि मार्केट यहां से एक वी से रिकवरी करे, बट ऐसा नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? आप यहां पर देखिए, मार्केट यहां पर एक रेजिस्टेंस था, right, it's a resistance, it's resistance था। मार्केट इस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया, यहां पर एक प्राइस एक्शन बनाया और मार्केट को ऊपर आना होता है ना, तो मार्केट ये वाला आप लेग देख पा रहे हो ना, मैं इसको रिप्ले में लेके जाके आपको दिखाता हूं, देन आप इस चीज को समझ पाओगे। जो लेग आप देख पा रहे हो, जो लेग, ये वाला जो जोन है ना, मार्केट यहाँ से ऊपर आ जाता। अब इस चीज को नोटिस करो, यहाँ पर क्या हुआ था एग्जैक्ट, ये वाला जो वी शेप रिकवरी जब हुआ था, वी शेप रिकवरी के अंदर फास्ट कंडीशन है कि मार्केट की मोमेंटम फास्ट होना चाहिए। आप देखो यहाँ पर मार्केट क्या हुआ, मार्केट नीचे आया, मार्केट रेजिस्टेंस को टच किया, नीचे आके एकदम मार्केट ऊपर चला गया। कोई यहाँ पर नौटंकी नहीं, कोई टाइम वेस्ट नहीं, कोई यहाँ पर प्राइस सस्टेन नहीं किया, right. But at the same time आज यहाँ पर देखो क्या हुआ, मार्केट फर्स्ट यहाँ पर रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट किया, it is a resistance previous day high, even ये जो रेड कैंडल की रेजिस्टेंस भी हम लोगों को नजर में आ रहा है, इसको एक अच्छे कैंडल के साथ ब्रेकआउट किया, मार्केट नीचे आया, फिर ऊपर आया। It is a right time के मार्केट यहां से ऊपर आ जाए अगर मार्केट वी से रिकवरी करना चाहता है तो। बट यहां पर ऐसा नहीं हुआ दोस्तों, मार्केट फिर नीचे आने की कोशिश किया, फिर अपने सपोर्ट को थोड़ा, फिर यहां पर एक एम पैटर्न क्रिएट किया। तो यहां पर क्या हो जाता है, इसका सीधा मतलब ये हो जाता है मार्केट यहां पर वी से रिकवरी नहीं करना चाह रहा है, मार्केट और थोड़ा नीचे आना चाह रहा है। लाइक मैं आपको एग्जाम्पल दिखाऊं, ये आज का चार्ट है, वन आवर टाइम फ्रेम के अंदर आपको देखने को मिल रहा है। मार्केट यहां से नीचे आया, मार्केट ऐसे ऊपर गया, अभी मार्केट क्या करेगा ना, अपने डाउन साइड की इस मोमेंटम को कंटिन्यू करेगा, राइट। कैसे, इसका एक लेटेस्ट एग्जांपल आप देखोगे यहां पर देखिए, it is a very cute example जो आपको समझ में आएगा, इस चीज को फॉलो करिए। दोनों कैंडल को आप देखिए, जिससे आपको ना बहुत सारी चीजों को समझ में आ जाएगा। मार्केट यहां से नीचे आया, राइट, यहां पर देखो एकदम सीधा ऊपर आ गया, कोई मतलब इसकी कैंडल साइजिंग को देखिए, फर्स्ट मैं जूम इन करूँ ना, अब इसको कैंडल साइजिंग देखिए, मार्केट यहां पर टोटली फास्टली मार्केट यहां पर ऊपर आ गया, कोई नीचे ऊपर नहीं, एकदम फास्ट मोमेंटम। बट यहां पर अभी आप लोग देखिए आज की चार्ट के अंदर एक रेड कैंडल बनाना, कैंडल को देखो यहां पर वीक बनाना, रिजेक्शन क्रिएट करना, ये सारे चीज क्या कर रहा है कि मार्केट कहने की और नीचे आना चाह रहा है। मैं आपको एग्जाम्पल दिखाऊं, यहां पर आप देखिए, आपको एक लेटेस्ट एग्जाम्पल यहां पर देखने को मिलेगा, दिस इस दिन वाला देखिए, दोनों चार्ट आपको क्या सेम लग रहा है, आज वाला चार्ट ये वाला चार्ट क्या आपको सेम लग रहा है? मार्केट नीचे गिरा तेजी से, राइट, इसके बाद थोड़ा ऊपर आया एंड थोड़ा हल्का टर्न लिया। यहां पर देखिए मार्केट यहां पर तेजी से नीचे आया, फिर यहां पर ऊपर आया और हल्का टर्न यहां पर लेने की मार्केट कोशिश कर रहा है because of this type candlestick, जहां पर again and again again and again market को रिजेक्शन देखने को मिल रहा है, राइट। और यहां पर आप देखिए क्या हुआ, मार्केट यहां पर जैसे नीचे आया, यहां पर एक सपोर्ट क्रिएट किया, यहां पर एक सपोर्ट क्रिएट किया, राइट, जैसे नीचे आया यहां पर एक सपोर्ट क्रिएट किया, सपोर्ट क्रिएट करने के बाद मार्केट यहां पर फास्ट रिकवरी, मैंने क्या बोला, मार्केट जब फास्ट रिकवरी करते हैं ना, यहां पर बाइंग नहीं, यहां पर आपको सेलिंग प्लानिंग करना चाहिए। क्या है, जब मार्केट नीचे गिरने के बाद थोड़ा ऊपर आए ना, तो यहां पर आपको बाइंग नहीं, आपको सेलिंग प्लान करना चाहिए। मार्केट यहां से एक बार नीचे आएगा, अगर मार्केट को ऊपर आना है तो यहां से ऊपर आएगा, नहीं तो मार्केट अपने डाउन ट्रेंड को कंटिन्यू करेगा।
I hope all of you understand. और यहाँ पर आप देखिए, मैं जैसे यहाँ पर चार्ट को ओपन करता हूँ, मार्केट को यहाँ पर रिजेक्शन मिला, पिछले दिन गैप डाउन खुला, उसके बाद अपने मार्केट अपने जो डाउन ट्रेंड की जो मोमेंटम है वो कहीं ना कहीं मार्केट यहाँ पर कंटिन्यू करने की कोशिश किया। उसके बाद मार्केट को अगर ऊपर आना है तो यहाँ से आएगा, नहीं तो मार्केट और नीचे चला जाएगा। लाइक दिस, यहाँ पर भी आप देखिए, ट्राई टू अंडरस्टैंड, दोनों चार्ट के अंदर आप फर्क समझिए, दोनों चार्ट के अंदर आप फर्क समझिए। और, और एक चार्ट यहाँ पर देखिए, जैसे जहां पर मार्केट ने अपने वी शेप रिकवरी को सक्सेसफुल यहाँ पर कंटिन्यू किया, राइट। और एक चार्ट आप देखिए जहां पर वी शेप रिकवरी को सक्सेसफुल किया, जो हम लोग हम लोग प्रेडिक्शन कर रहे हैं कि मार्केट यहां से हो सकता है। देखो वी शेप रिकवरी के लिए मार्केट के अंदर फास्ट मोमेंटम, सॉलिड कैंडल होना चाहिए, तभी हम लोग यहां पर एक्सपेक्टेशन करेंगे कि मार्केट यहां पर वी शेप रिकवरी कर रहा है, राइट। बट अभी, अभी के चार्ट आप देखिए कि आपको लग रहा है कि it is a V shape recovery, market यहां पर फुल तेजी से ऊपर आ रहा है, मार्केट की candlestick के अंदर पोटेंशियल है। candlestick को आप समझो, candlestick किस हिसाब से बन रहा है, यहां पर कौन से candlestick बना, यहां पर कौन से candlestick बना। candlestick भी दोस्तों आपको समझना पड़ेगा कि किस हिसाब से कैसे candlestick क्रिएट हो रहा है। देखिए यहां पर candlestick देखिए, एक candlestick को समझिए, एकदम स्ट्रॉन्ग बुलिश, ज्यादा वीक नहीं है। और यहां पर आप देखिए सारे candlestick बहुत ज्यादा वीक है, राइट। ये बड़े बड़े मतलब यहां पर क्या हुआ, मार्केट ऊपर आने की कोशिश किया, सेलर लोगों ने मार्केट को खींच के लेके आया, फिर खींच के लेके आया, फिर खींच के लेके आया, फिर खींच के, फिर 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 अगेन। तो इसका मतलब क्या है, बायर कहीं ना कहीं यहाँ पर मजबूत नहीं है, सेलर बायर चाह रहा है मार्केट को पुश करने के लिए, सेलर खींच के नीचे लेके आ रहा है। बट इन दैट सिनारियो आप देखिए कि कैंडल की साइज को देखिए, इसको देखते हुए समझ में आ जा रहा है it's V shape recovery कर रहा है। Try to understand, V shape recovery thirty to forty percent होता है, ऑलवेज नहीं होता है। बट जब भी होता है वी शेप रिकवरी के कुछ कंडीशन होते हैं, वो अपने मोमेंटम को कभी भी स्लो नहीं करेंगे। वी शेप वी शेप रिकवरी कभी भी स्लो मोमेंटम नहीं होते। वी शेप रिकवरी एक बार रेजिस्टेंस को तोड़ेगा, उसके बाद उसको पीछे नहीं मुड़ना चाहिए, फिर वो आगे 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 चले जाएंगे। तो हम लोग समझे कि it's like a V shape recovery, like this. मैं आपको वी शेप रिकवरी का एग्जांपल और यहां पर दिखा रहा हूं जिससे आपको और समझ में। यहां पर देखिए मार्केट जैसे नीचे आया, यहां पर तेजी से ऊपर आ गया। अब यहां पर इस चार्ट को देखिए, कोई यहां पर आपको वीकनेस नजर में आ रहा है, पीछे मुड़ के दे रहा है, कुछ भी ऐसा लग रहा है, it's like a V shape recovery. But आज की चार्ट को आप नजर दीजिए, आज को चार्ट को आप ध्यान से देखिए, मार्केट क्या हुआ, मार्केट यहां पर इस रेजिस्टेंस को तोड़ा, राइट, फिर नीचे आया, फिर ऊपर आया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर आया, फिर नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे, फिर ऊपर। It's like a very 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 volatility area. But जब मार्केट वी शेप रिकवरी लेता है तो कैसा होता है, like a this, like this, जो मैं आप लोगों के सामने एग्जाम्पल लेके आ रहा हूं। ओके, सो क्या हम लोगों को समझ में आया, दो तीन पॉइंट हम लोगों को समझ में आया। गिरती हुई मार्केट के अंदर हम लोग कभी भी बाय नहीं करने पर करेंगे, वी शेप रिकवरी के लिए कभी भी वेट नहीं करेंगे। अगर आप वी शेप रिकवरी ढूंढ रहे हो तो आप तैयार हो जाओ, आप सिक्सटी परसेंट गलत होने वाले हो।
60% आप रॉन्ग होने वाले हो, ये 60 टू 70% आप रॉन्ग होने वाले हो। और अगर आपको वी शेप रिकवरी ढूंढना ही है, आपको थोड़ा रिस्की ट्रेड लेना है, तो आपको मोमेंटम को समझना पड़ेगा मार्केट के अंदर। लाइक दिस, यहाँ पर अभी आप देखिए जिस टाइप की मार्केट के अंदर मोमेंटम हुआ, ये सारे मोमेंटम को आपको समझना पड़ेगा। V shape recovery always fast होता है, कोई भी रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट करने के बाद वी शेप रिकवरी कभी होल्ड नहीं करेंगे, कभी भी वेट नहीं करना चाहिए। ये वी शेप रिकवरी का फास्ट कंडीशन है, जैसे यहाँ पर दिखा रहा हूँ, राइट। जैसे यहाँ पर अभी आप लोग एग्जाम्पल देख रहे हो, तो वी शेप रिकवरी के अंदर कुछ कंडीशन मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन किया। जैसे यहाँ पर अभी आप लोग एग्जाम्पल देखोगे, मार्केट क्या हुआ, तेजी से नीचे आया, यहाँ पर मार्केट को एक सपोर्ट मिला, मार्केट अपने रेजिस्टेंस को तोड़ा, उसके बाद मार्केट घूम के नहीं देखा। और ये आपको बहुत ही रेयर केसेस के अंदर देखने को मिलेगा। आप चार्ट को जाके एनालाइज करो, आपको समझ में आ जाएगा कि इसका बहुत ही रेयर केसेस के अंदर आपको वी शेप रिकवरी देखने को मिलेगा। बट जब भी देखे ये कंडीशन है, मार्केट नीचे आया, रेजिस्टेंस क्रिएट किया, रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के बाद पीछे मुड़ना नहीं चाहिए, उसको हम लोग कहते हैं वी शेप रिकवरी। आप देखिए यहाँ पर मार्केट नीचे आया, रेजिस्टेंस ब्रेक किया, उसके बाद पीछे नहीं मुड़ के देखा, it is a V shape recovery. Market नीचे आया, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बहुत सारे वी शेप रिकवरी देखने को मिल रहे हैं, it is resistance breakout, market तेजी से ऊपर। Try to understand V shape recovery के अंदर कंडीशन क्या है वो पहले आप लोग समझ लीजिए। वी शेप रिकवरी कभी भी स्लो नहीं होते, मार्केट नीचे आया, यहाँ पर टच किया, it is a V shape recovery, एकदम ब्रेक होगा और एकदम चलती के खोरा, मतलब रुकेगा नहीं मार्केट। मार्केट टच किया, रेजिस्टेंस को ब्रेक किया, मार्केट इज ऊपर। तो ये सारी चीजों को आपको आपकी आंखें ट्रेन होना पड़ेगा, राइट, तो ही आप वी शेप रिकवरी को यहां पर आइडेंटिफाई कर पाओगे। बट अगर मार्केट ब्रेक होने के बाद मार्केट स्लो डाउन मोमेंटम कर रहा है, सो उस सिनारियो के अंदर हम लोगों को क्या करना है, थोड़ा यहाँ पर वी शेप रिकवरी के लिए नहीं, यहाँ पर एक रिट्रेसमेंट के लिए वेट करना पड़ेगा, जैसे मैंने आप लोगों को ये वाला एग्जाम्पल के अंदर एक्सप्लेन किया था, राइट। दिस एग्जाम्पल जो मैंने आप लोगों को समझाया था, यहाँ पर देखिए क्या हुआ था मार्केट के अंदर, मार्केट यहाँ पर नीचे गिरा, राइट, मार्केट की मोमेंटम स्लो डाउन हुआ, मार्केट को यहाँ पर रेजिस्टेंस मिला और मार्केट यहाँ से फिर आपने डाउन साइडेड मोमेंटम को यहाँ पर कंटिन्यू किया। अभी यहाँ पर एक समझने वाली बात है, अभी की जो मार्केट की सिनारियो है, क्या इसके मतलब कल को जाके मंडे को मार्केट ओपन हो, हम लोग बाई पोजीशन बना ले, सेल पोजीशन बना ले, क्या करें? देखो मार्केट के अंदर ना आपने एक व्यू बनाया, मैंने आप लोगों को candlestick के जरिए, प्रीवियस चार्ट के जरिए, राइट, मार्केट की प्राइस एनालाइज के जरिए आज की स्ट्रेटजी को एक्सप्लेन किया। इसके साथ साथ कुछ यहाँ पर ऊपर आएंगे ना, मार्केट का सामने एक रेजिस्टेंस करा हुआ है, इसको तोड़ने के लिए मार्केट दम लगेगा 33,000, राइट, मान के चलो। देखो कोई भी स्ट्रेटजी, कोई भी analyse, always remember that 100% sure नहीं होता है, ऑलवेज रिमेंबर that. मेरा व्यू क्या है कि मार्केट को यहाँ पर एक रेजिस्टेंस मिलेगा और मार्केट यहाँ से अपने डाउन ट्रेंड मोमेंटम को कंटिन्यू करेंगे मंडे को। अगर, अगर मान के चलो ये 100%, इसका परसेंटेज कितना है 70%, ऑलवेज रिमेंबर दैट. बाकी 30% को हम लोग इग्नोर नहीं कर सकते, बाकी 30% क्या मार्केट ऊपर आ जाए।
अगर मान, मार्केट मान के चलो यहाँ पर गैप अप खुलता है, गैप अप खुलने के बाद मार्केट 33,000 रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है और यहाँ पर एक प्राइस एक्शन पैटर्न बनाते ऊपर आता है तेजी से, तो यहाँ पर एक अपर साइड की मोमेंटम के लिए हम लोगों को रेडी रहना पड़ेगा। मार्केट के अंदर अपर साइड की मोमेंटम तभी यहाँ पर एक्सपेक्टेशन करो जब मार्केट 33,000 लेवल को ब्रेक करके मार्केट ऊपर आ जाए। 33,000 लेवल को जब तक मार्केट ब्रेक नहीं करता है एंड जब तक इस लेवल के नीचे प्राइस है दोस्तों, मार्केट के अंदर ऑलवेज मैं सेलिंग की प्लानिंग करूंगा, ऑलवेज मैं मार्केट के अंदर डाउन साइड की मोमेंटम एक्सपेक्टेशन करूंगा। और मार्केट अगर वी शेप रिकवरी करना चाहता था ना, तो आज ही मार्केट 33,000 के ऊपर क्लोज होता, तो it is a very good sign कि मंडे को मार्केट के अंदर अपर साइड की मोमेंटम देखने को मिले। बट मार्केट जिस हिसाब से साइलेंट हुआ ना, तो कहना कि मार्केट यहाँ पर एक बार अपने डाउन साइड मोमेंटम को कंटिन्यू करना चाह रहा है, मतलब डाउन ट्रेंड की जो पैटर्न है उसको कंटिन्यू करना चाह रहा है लाइक ए डब्ल्यू शेप। उसके बाद अगर मार्केट को ऊपर आना है तो ऊपर आएगा, नहीं तो मार्केट यहाँ पर अपने डाउन ट्रेंड की मोमेंटम को कंटिन्यू करते हुए अपने डाउन साइड की मोमेंटम फॉलो करेंगे। एंड दोस्तों मैं आप लोगों को और बता दूं, दैट रीजन आज यहाँ पर मैंने सेलिंग की प्लानिंग किया था, एज यू नो एग्जैक्ट यहाँ पर, सॉरी यहाँ पर मैंने मार्केट को शॉर्ट किया था, यहाँ से मार्केट थोड़ा ऊपर गया, मेरे को लॉस दिखा, फिर मार्केट मेरे कॉस्ट टू कॉस्ट जोन में आ गया, फिर ऊपर फिर नीचे, ऐसे करते हुए मेरे अपने पोजीशन लॉस में भी बुक किया। बट यहाँ पर दोस्तों मेरा एसएल और मार्केट अपर साइड की मोमेंटम को कंटिन्यू नहीं कर पाया, मेरा एसएल भी हिट नहीं हुआ और मेरा प्रॉफिट भी नहीं हुआ, मैं लॉस में ही पोजीशन स्क्वायर ऑफ किया। बट इसीलिए मतलब बहुत सारे लोगों की सवाल था कि सर यहाँ पर तो आप कल कह रहे थे वी शेप रिकवरी था, बट यहाँ पर आपने सेल क्यों किया, इसके पीछे रीजन लॉजिक बनाने एक्सप्लेन करने के लिए वीडियो आप लोगों के साथ मैं शेयर किया, बनाया आप लोगों के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा, पसंद आया, वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना। और इसके साथ साथ दोस्तों मैंने आप लोगों को मंडे का व्यू भी शेयर किया। मंडे के अंदर ऑलवेज रिमेंबर दैट 33,000 के नीचे जब तक प्राइस कामकाज करेंगे तो हम लोग थोड़ा बहुत सेलिंग की प्लानिंग करेंगे एंड इसकी इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर आ जाएगा ना, देन हम लोग अपर साइड की व्यू एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं। उसके बाद मार्केट को मोमेंटम देखते हुए हम लोग कामकाज करेंगे। एंड उसके बाद दोस्तों मेरे टेलीग्राम का फ्री चैनल है, इसका लिंक इस वीडियो के नीचे, आप इसमें जुड़ जाना। जैसे आज मेरा पोजीशन लॉस में चल रहा था, मैंने अपडेट भी किया, यहाँ पर मोटा मोटा व्यू वगैरह शेयर करते रहता हूँ। Okay, so thank you so much for watching this video.